अच्छा जी, स्टोरी सम जो हैं चैप्टर फाइव के, ये हमारे तीन क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले रह गए थे।
Yeah.
इनमें बस आपको मैंने ये बताना है कि इक्वेशंस बनानी कैसे हैं।
स्कोपी किधर है स्कोपी?
जब इक्वेशंस बना ली तो उसके बाद आपने मैट्रिक्स मेथड के साथ आपने उसको सॉल्व कर लेना है, ठीक है, जिस तरह ये किए थे बिल्कुल उसी तरीके से।
ये स्कोपी। ये और उधर का हाँ इधर।
फर्स्ट ऑफ ऑल है जी, if the price of sixteen dozen of eggs and ten breads of large size is three thirty two, सोलह दर्जन अंडे और लार्ज साइज साइज की दस ब्रेड्स की प्राइस, टोटल प्राइस जो है वो थ्री थर्टी टू है।
हाँ एरोप्लेन किधर एरोप्लेन? ये फोर्कलिफ्ट है फोर्कलिफ्ट। ये forklift.
The price of ten dozen of eggs and eight breads of large size is two twenty five, जबकि दस दर्जन अंडे और आठ ब्रेड्स की कीमत दो सौ पच्चीस है।
हाँ ये ये एम्बुलेंस किधर एम्बुलेंस? ये एम्बुलेंस है
Find the prices of per dozen eggs and per bread.
hmm.
एक दर्जन अंडे कितने के हैं और एक ब्रेड कितने की है, ये हमने फाइंड करना है।
सेल बोट किधर है? सेल बोट ये वाली सेल बोट है।
अच्छा जी, सबसे पहले ये देखते होते हैं हम, जब हमने साइमल्टेनियस इक्वेशंस के क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं ना, तो हमें ज़ाहिर बात है पता होता है कि अंदर दो वेरिएबल यूज़ होंगे, ठीक है, दो वेरिएबल यूज़ होंगे ऑब्वियसली।
बुलडोजर किधर है? बुलडोजर ना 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 ये नहीं आता। ये बुलडोजर होता है।
तो आप देखिए कि दो ही चीज़ों की बात हो रही है, एग्स की बात हो रही है और ब्रेड की बात हो रही है।
ना ये नहीं ये नहीं। क्या होता है? ये वाला बेटा।
इसके बाद हमने ये देखना होता है कि पूछा क्या है। Find the prices of per dozen egg and per bread. Price पूछी गई है डोजन एग की और ब्रेड की। इसका मतलब अब जो चीज़ मिसिंग होती है ना, जो चीज़ अननोन होती है, जो हमने फाइंड करनी है, जो हमें पता नहीं है, उसको हम एक्स कह लेते हैं। अब यहाँ पे दो हैं तो एक्स और वाई कह लेंगे। इसका मतलब है कि एक की प्राइस को एक्स कह लें, दूसरे की प्राइस को वाई कह लें। जो चीज़ आपको नहीं पता उसको आपने एक्स और वाई सपोज करना है, जो आपसे पूछा गया है उसको एक्स और वाई सपोज करना है। तो हमने कहना है कि let the price of per dozen of egg is x rupees, let the price of per dozen of eggs is x rupees and the price of per bread is y rupees। ठीक है। अच्छा जी, अब हमने क्या करना है, जितने दर्जन अंडे थे उसको उसकी प्राइस के साथ ज़ाहिरी बात है मल्टीप्लाई करेंगे। एक की प्राइस को हमने एक्स कह लिया ना, तो सोलह दर्जन थे। एक की प्राइस अगर एक्स है तो सोलह दर्जन की प्राइस कितनी होगी, सोलह एक्स। और एक ब्रेड की प्राइस अगर वाई है तो दस ब्रेड्स की प्राइस कितनी होगी, ब्रेड टेन वाई। जितनी हमारे पास मौजूद है उसको प्राइस के साथ मल्टीप्लाई कर दें। और इन दोनों की टोटल दस दर्जन अंडे और सोलह दर्जन अंडे और दस ब्रेड्स को ऐड करके टोटल प्राइस हमारे पास कितनी हो गई, थ्री थर्टी टू। तो इक्वेशन कैसे बनी, सोलह दर्जन अंडे थे, उसकी एक की प्राइस एक्स थी तो सोलह की प्राइस सोलह एक्स हो जाएगी। प्लस दस ब्रेड्स थी, एक की प्राइस वाई है तो दस की प्राइस दस वाई हो जाएगी। ठीक है, तो ये सिक्सटीन डोजन एग्स की प्राइस और टेन ब्रेड्स की प्राइस को ऐड करके टोटल करके जो हमारे पास बिल बना था वो था थ्री थर्टी टू। और सेकेंड टाइम टेन डोजन एग्स थे और एट ब्रेड्स थी और जो हमारे पास बिल बना था वो था टू ट्वेंटी फाइव। तो ये आपके पास इक्वेशंस बन गई। अब आपने आगे फर्दर इसको खुद सॉल्व करना है, ठीक है, किसी भी तरीके से आप इसको सॉल्व कर लें, मैट्रिक्स मेथड से या क्रैमर रूल से, जो आपको इजी लगता है। इसके बाद आ गया a company paid X rupees to a worker on each of six days and Y rupees on each of seven days. कितने दिन हो गए तो टोटल? सिक्स प्लस सेवन, तेरह दिन हो गए। The company's total payment for thirteen days to the same worker is rupees eleven hundred sixty. ग्यारह सौ साठ रुपये उसने महीने के पहले तेरह दिन दिए हैं उस वर्कर को। पहले छः दिन एक्स रुपीज़, अगले सात दिन वाई रुपीज़। टोटल कितने दिन हो गए? तेरह दिन। तो महीने के पहले तेरह दिन जो टोटल पैसे दिए वो ग्यारह सौ साठ दिए वर्कर को। नेक्स्ट क्या है? If company further paid X rupees to the same worker on each of ten days and Y rupees on each for seven days. कितने दिन हो गए? सत्रह दिन हो गए। महीने के अगले सत्रह दिनों में उन्होंने दस दिन एक्स रुपीज दिए और सात दिन वाई रुपीज दिए। The worker received two thousand seven twenty for whole month of thirty days. पूरे महीने में उसने कितने रिसीव किए हैं? Two thousand seven hundred and twenty rupees. Find X and Y. अब पहली इक्वेशन तो बनी हुई है आपके पास ना, सिक्स डेज उन्होंने एक्स रुपीज़ दिए और सेवन डेज उन्होंने वाई रुपीज़ दिए और टोटल हो गए थे ग्यारह सौ साठ। ठीक हो गया, ये आपके पास बनी हुई है ऑलरेडी। ये है X double I chapter five का क्वेश्चन नंबर थ्री का। Six X plus seven Y is equals to eleven sixty. दूसरा क्या है? दस दिन एक्स रुपीज दिए, सात दिन वाई रुपीज दिए, लेकिन ये थे सत्रह दिन। पहले तो तेरह दिन पूरे थे, छः सात तेरह, तेरह दिन पूरे थे। अब ये बाकी के सत्रह दिन बनते हैं, लेकिन आगे जो हमें पेमेंट बताई गई है वो देखिए ज़रा, वो whole month of thirty days की बताई हुई है, पूरे मंथ की बताई हुई है, लेकिन हमें तो सत्रह दिन की चाहिए ना, क्योंकि पहली इक्वेशन हमारी बनी है तेरह दिन के लिए, पहली इक्वेशन तेरह दिन के लिए बनी है, दूसरी इक्वेशन जो महीने के बाकी दिन रह गए हैं सत्रह, सत्रह दिन बाकी रह गए हैं, दूसरी इक्वेशन सत्रह दिनों के लिए हमें रिक्वायर्ड है, लेकिन हमारे पास पेमेंट है पूरे महीने की, तो हमें क्या करना होगा, हमें इस पूरे मंथ की पेमेंट से थर्टीन डेज़ की पेमेंट को सब्ट्रैक्ट करना होगा, बाकी जो बचेगी वो हमारी सत्रह दिन की पेमेंट होगी, ठीक है ना। तेरह दिन की पेमेंट निकाल दें, ये ग्यारह सौ साठ, तो बाकी हमारी सत्रह दिन की पेमेंट होगी। तो आप टोटल पेमेंट में से सत्ताईस सौ बीस, ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी में से इलेवन सिक्सटी माइनस कर दें, फिफ्टीन सिक्सटी आपके पास जो है ये बाकी सत्रह दिन की पेमेंट है। ये आपके पास इक्वेशन बन गई, ठीक है। इसके बाद आई एक्स की बारी आ गई, एक्स ट्रिपल आई की। तो एक्स ट्रिपल आई क्या है? If five fans and ten room coolers cost rupees thirty nine thousand two fifty, whereas ten fans and five room coolers of same size and same quality cost rupees twenty six thousand, find the price of fan and a room. ये बिल्कुल इसके जैसा है। प्राइस फाइंड करनी है फ़ैन की और रूम कूलर की। तो फ़ैन की प्राइस को एक्स कह लें, रूम कूलर की प्राइस को वाई कह लें, ठीक है। फ़ैन प्राइस एक्स, इसी तरह आपने डिटेल के साथ लिखना है। Room cooler price Y, X rupees Y rupees. तो कितने फैंस हैं? फाइव फैंस हैं और टेन रूम कूलर्स हैं। टोटल कितने रुपए बन गए थे? Thirty nine thousand two fifty. Next क्या है? नेक्स्ट टेन फैंस हैं, फाइव रूम कूलर्स हैं, कितने बन गए? ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। ये आपके पास इक्वेशन बन गई, ठीक है। अब आपने इसको सॉल्व कर लेना है। और लास्ट क्वेश्चन है, the sum of two numbers is one eighty and their difference is twenty, find the two numbers. ये तो आपने खुद करना है, ठीक है। चलें जी।